Today our first sentence is बकवास मत करो। तो इसका English होगा डोंट टॉक नॉनसेंस। जब भी आपको कोई हिंदी वाले सेंटेंस में मत का यूज़ अगर किया हो तो उसके लिए हम डोंट का यूज़ करते हैं। और जब आपको English वाले सेंटेंस में वी वन प्लस ऑब्जेक्ट आपको देखने को मिले, ये हमारा वी वन है, टॉक हमारा वी वन है और नॉनसेंस हमारा ऑब्जेक्ट है। तो जब भी आपको कोई सेंटेंस में वी वन प्लस ऑब्जेक्ट देखने को मिले, यानी कि वो हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस है। English ग्रामर का अगर सबसे ईजी कोई टॉपिक है तो वो है इंपेरेटिव सेंटेंसेस। अगर आपको इंपेरेटिव सेंटेंसेस नहीं पता है तो आप, मैंने उससे रिलेटेड एक वीडियो बना रखी हूँ, आप उसे ज़रूर विजिट कर सकते हो। उससे आपकी इंपेरेटिव सेंटेंसेस में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगी। तो जब भी आपको कोई सेंटेंस में मत का यूज़ अगर करना हो तो उसके लिए आपको डोंट का यूज़ करना होता है, then V one plus object. ये हमारा इंपेरेटिव सेंटेंसेस है, बकवास मत करो, डोंट टॉक नॉनसेंस। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, ऐसे क्वेश्चन बोलता है ना, तुम मेरे ऊपर इतना क्यों गुस्सा हो रहा है, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, ऐसा वाला सेंटेंस बोलते हो। तो क्या जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हो उसके लिए हम व्हाट का यूज़ करेंगे। What wrong have I done to you, what wrong have I done to you, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। या फिर उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, what wrong has he done to you, उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। तो इस तरह से आप सब्जेक्ट चेंज करके अपनी कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हो। ये सब तुम्हारे कारण हुआ, it is all because of you, it is all because of you, या फिर ये सब उसके कारण हुआ, it is all because of her, ये सब मेरे कारण हुआ, it is all because of me. इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट है, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। आपने कोई गलत काम कर दिया तो कोई दूसरा पर्सन आपको बोल रहा है तुम्हें शर्म आनी चाहिए, यू शुड फील असेम्ड। चाहिए, किसी को एडवाइस सजेशन देने के लिए हम शुड का यूज करते हैं। वी वन हमारा फील हो गया तो तुम्हें शर्म आनी चाहिए, यू शुड फील असेम्ड। इतनी जोर जोर से बातें मत करो, don't talk so loudly, don't talk so loudly, इतनी जोर जोर से बातें मत करो। ये भी हमारा वी वन प्लस ऑब्जेक्ट है, यानी कि इंपेरेटिव सेंटेंसेस है, ठीक है। इतना गुस्सा ना करे, don't be so angry, don't be so angry, इतना गुस्सा ना करे। तो इंपेरेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, जब आप किसी को सजेस्ट करते हो, वार्न करते हो, कमांड देते हो, ऑर्डर देते हो, तो ये जो आप करते हो ना किसी को कि वहाँ जाओ, बैठ जाओ, खड़े हो जाओ, यहाँ बैठो, या खाना खाओ, किसी को एडवाइस देते हो, सजेस्ट देते हो, कमांड देते हो, तो वो हमारे सारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं। उसमें हम वी वन प्लस ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। किसी को धोखा ना दो, किसी को धोखा ना दो, ये भी हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस है। बोलेंगे डोंट चीट एनीबॉडी। ना दो या मत दो, बात तो एक ही, किसी को धोखा मत दो या फिर किसी को धोखा ना दो, तो बोलेंगे डोंट चीट एनीबॉडी, किसी को धोखा मत दो। अ, तुम इससे बच नहीं सकते, सकते यानी कि हमारा कैन का यूज होगा और नेगेटिव सेंटेंस है तो कैन नॉट का यूज होगा, तो बोलेंगे you can't escape from this, you can't escape from this, can not का कॉन्ट्रैक्शन कांट है, you can't escape from this. जैसा करोगे वैसा भरोगे, ये हमारा एक तरह से प्रोवर्ब है जिसका यूज हम बहुत ही ज्यादा करते हैं। जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी करनी वैसी भरनी, ऐसा हम बोलते हैं ना, तो उसके लिए हम बोलेंगे as you sow so shall you reap. मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, I will set you right, I will set you right, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा।
इसमें किसका दोष है? Who is to blame for this who is to blame for this इसमें किसका दोष है? किसका दोष है या फिर में कौन जिम्मेदार है, ऐसा भी बोल सकते हो। तो हम बोलेंगे who is to blame for this मैं कैसे विश्वास करूँ? आपने कोई मुझे बात बताया, मुझे उस पर विश्वास नहीं हो रहा तो मैं आपसे बोलूँगी ना, मैं कैसे विश्वास करूँ? तो मैं बोलूँगी how can I believe how can I believe मैं इस पर कैसे विश्वास करूँ? वह पक्का गंवार है। गंवार यानी कि पढ़ा लिखा नहीं है, वह पक्का गंवार है। He is a pure rustic he is a pure rustic pure यानी कि पक्का और गंवार यानी कि रस्टिक तो जब भी आपको गंवार शब्द का यूज करना हो, उसके लिए English वर्ड क्या है? रस्टिक वह पक्का गंवार है he is a pure rustic तुम उल्लू हो you are an idiot तुम उल्लू हो you are an idiot आपने कोई बेवकूफ़ी भरा काम कर दिया तो कोई दूसरा पर्सन आपको बोलता है ना कि तुम उल्लू हो you are an idiot मुझे गुस्सा मत दिलाओ don't enrage me मैं शाकाहारी हूँ I am a vegetarian I am a vegetarian थोड़ा चख कर देखिए, आपने कोई खाना बनाया है तो आगे वाले पर्सन को आप बोल रहे हो कि थोड़ा चख कर देखिए try a little try a little आप उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको जो भी sentences बताऊंगी वो आप अपनी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर पाएंगे। ऐसा ही sentences मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो में आप सभी sentences को ध्यान से सुने, उसे मेरे साथ बोल बोल कर प्रैक्टिस करें और आप सभी स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप इसे कॉपी में नोट्स बना लेंगे। वह बड़ा पेटू है, he is a glutton he is a glutton वह बड़ा पेटू है। आज कितनी तारीख है? What date is it today what date is it today आज कितनी तारीख है? आपकी घड़ी में कितने बजे हैं? What is the time by your watch what is the time by your watch आपकी घड़ी में कितने बजे हैं? वह बहुत खाती है, मतलब कोई गर्ल है वो बहुत ज़्यादा खाती है, खाते रहती है दिन भर, तो हम उसे बोलते हैं ना वो बहुत खाती है, she eats a lot she eats a lot वो बहुत खाती है। वह घर पर है, he is at home वह रूम में है, he is in the room इस तरह से बोल सकते हो। और प्रेपोजिशन वाली वीडियो में इन कहाँ लगता है, एट कहाँ लगता है, मैंने काफ़ी अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके बताई हूँ, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको इन और एट में कभी कंफ्यूजन ना हो। तो वह घर पर है, he is at home वह बहुत दूर चला गया, he has gone very far he has gone very far वह बहुत दूर चला गया। मेरे पास पैसे नहीं है, I don't have money मेरे पास पैसे हैं, I have money उसके पास पैसे नहीं है, he does not have money मेरे पास पैसे नहीं थे, I didn't have money तो इस तरह से आप प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर ऐसे करके आप sentences को बना सकते हैं। मेरे पास पैसे नहीं होंगे, I will not have money आप इस तरह से अपने sentences को फ्रेम कर सकते हैं। प्रेजेंट में, पास्ट में, सब्जेक्ट को चेंज करके इस तरह से आप सेंटेंस, एक सेंटेंस से बहुत सारे सेंटेंस आसानी से फ्रेम कर सकते हो। Guys, मैं आपको 5000 sentences बताने वाली हूँ। एक ही वीडियो में आपको 5000 sentences नहीं देने वाली हूँ, क्योंकि अगर मैंने एक ही वीडियो में आपको 5000 sentences दे दिए तो आप उसे याद नहीं कर पाओगे। तो वीक में वन डे मैं आप लोगों के लिए daily use sentences की वीडियो लेकर आऊंगी, जिसमें एक वीडियो में आपको 100 sentences मिलेंगे। वो 100 sentences को आपको कॉपी में नोट्स बनाना है। मैं वीक में वन ही डेज क्यों लेकर आऊंगी, क्योंकि जो आपको सेवन डेज जो आपको मिलेंगे उस सेवन डेज में आपको 100 sentences याद हो जाएंगे।
आप एक एक दिन बात करके याद कीजिएगा तो वो हंड्रेड Sentences आपको वन वीक में याद हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट वीक में मैं आपको फिर वन हंड्रेड Sentences दूंगी, फिर उसे आप याद कर लोगे। तो इस तरह से मैं आपको 5000 Sentences देने वाली हूँ। तो आप हमेशा मेरी daily use sentences वाली वीडियो देखा करो ताकि आपके पास 5000 Sentences की कलेक्शन हो पाए। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, आपका फोन कहाँ है? Where is your phone? Where is your phone? आपका फोन कहाँ है? वह कमरे में है। जैसे आप किसी के घर गए तो आपने उसकी मम्मी से पूछा कि वह कहाँ है या फिर राम कहाँ है, तो उसकी मम्मी बोलेगी वह कमरे में है, he is in the room. या फिर राम कमरे में है, Ram is in the room. Ram की मम्मी आपको बताएगी कि वह कमरे में है, he is in the room. वह बहुत अच्छा हो गया है, he has become very good. He has become very good, वो बहुत अच्छा हो गया है। मेरी आंखों में दर्द है, my eyes hurt. My eyes hurt, मेरी आंखों में दर्द है। उसके पास बहुत समय है, he has a lot of time. He has a lot of time, उसके पास बहुत समय है। नेक्स्ट, मुझे ये बहुत पसंद है। आपने कोई सामान खरीदा है, आपको बहुत पसंद है, तो आप बोलोगे ना मुझे ये बहुत पसंद है, I like this very much. I like this very much, मुझे ये बहुत पसंद है। वह मुझसे बात नहीं करता, he doesn't talk to me. He doesn't talk to me, वो मुझसे बात नहीं करता। ता देती है। आप सेंटेंस, आप टेंस जानते हो, मॉडल जानते हो, मैंने बहुत बार आपको ये सब करवा चुकी हूँ। टेंस भी, मॉडल भी, इंपेरेटिव Sentences जितने टाइप के होते हैं मैंने आपको सब अच्छे से क्लियर किया। तो आप Sentences को देखकर पहले वो पहचाना करो कि वो कौन सा टेंस का है, उसके अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है। तो यहाँ ता है ती है, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनेट का नेगेटिव सेंटेंस है, क्योंकि नहीं का जिक्र किया गया है। तो हम ही, हमारा जो थर्ड पर्सन सिंगुलर है उसके लिए डज नॉट का यूज किए। He doesn't talk to me, does not का contraction doesn't, he doesn't talk to me. मेरी बहन रोज खुश रहती है, my sister is happy every day. My sister is happy every day, वो हमेशा खुश रहती है। वह अभी सो रहा है, रहा है, रही है, यानी कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है, कोई काम कंटिन्यू चल रहा है, सोने का काम कंटिन्यू चल रहा है। तो ही इज स्टिल स्लीपिंग। अभी भी ये हमारा एक तरह से कंजंक्शन होता है, जो मैंने आपको कंजंक्शन वाली वीडियो में बताई हूँ। अभी भी जब आपके सेंटेंस में आता है उसके लिए आपको स्टिल का यूज करना होता है। ही इज स्टिल स्लीपिंग, वह अभी भी सो रही है। मुझे थोड़ा सा वक्त दे, give me some time. Give me some time, ये भी हमारा वी वन प्लस ऑब्जेक्ट है, यानी कि इंपेरेटिव Sentences है। मुझे थोड़ा वक्त दे, गिव मी सम टाइम। आपकी आवाज़ मुझे पसंद है, I like your voice. I like your voice, आपकी आवाज़ मुझे पसंद है। यह काम अधूरा है, this work is incomplete. This work is incomplete, यह काम अधूरा है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे यह लेना होगा। मुझे यह लेना होगा, I have to take this. I have to take this, मुझे यह लेना होगा। वह बहुत खुश हो गया, ही बिकम वेरी हैप्पी। होना, होना के लिए हम बिकम का यूज करते हैं। यह हमारा पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है, ये बिकम का सेकंड फॉर्म बिकेम का यूज किए, सब्जेक्ट प्लस वी टू, यानी कि पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है।
He became very happy. मुझे उससे मिलना होगा। I have to meet him. अगर आप किसी बॉय की बात कर रहे हो तो हिम का यूज़ करेंगे, अगर आप किसी गर्ल की बात कर रहे हो तो हर का यूज़ करेंगे। I have to meet her, ठीक है। तो बॉय की बात करेंगे तो बोलेंगे I have to meet him, मुझे उससे मिलना होगा। अगर गर्ल की बात करेंगे तो बोलेंगे I have to meet her, मुझे उससे मिलना होगा। उसने मेरी सहायता की, ही हेल्प्ड मी। ये हमारा पास्ट इंडेफिनेट का सेंटेंस है, सब्जेक्ट प्लस we to का यूज़ किए। ही हेल्प्ड मी, उसने मेरी सहायता की। आपका घर कैसा है? How is your house, मतलब आपने कोई नया घर खरीदा है तो दूसरे पर्सन ने आपसे पूछा आपका घर कैसा है, तो वो English में पूछ सकता है how is your house, how is your house, आपका घर कैसा है। मैं देर से आ रहा हूँ, I am coming late, I am coming late, मैं देर से आ रहा हूँ। ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट का सेंटेंस है। Guys, अगर आप daily use sentences की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि मैं जो आपको सेंटेंसेस बता रही हूँ वो सेंटेंसेस को आप उसके टेंस और सब्जेक्ट को चेंज करके आप उससे रिलेटेड बहुत सारे सेंटेंसेस को खुद से फ्रेम कर सकते हो और उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। नेक्स्ट है, उसका अनुभव बहुत अच्छा। His experience is very good. का अनुभव बहुत अच्छा रहा। His experience is very good. खाना कैसा बना है? How is the food, how is the food, खाना कैसा बना। आपने कोई खाना बनाया तो आगे वाले पर्सन से तो आप पूछोगे कि खाना कैसा बना है, फर्स्ट टाइम आपने बनाया है तो आप पूछ रहे हो खाना कैसा बना है, how is the food. मेरी आज शाम को मीटिंग है, I have a meeting this evening. यहाँ पर मेरी आज शाम को मीटिंग है, इसके लिए हैव का यूज किया जाता है। ये मैंने आपको हैज have वाली वीडियो में बता रखी हूँ। मेरी आज शाम को मीटिंग है, I have a meeting this evening. आप बहुत स्वस्थ लगते हो, you look very healthy, you look very healthy, आप बहुत स्वस्थ लगते हो। यह काम बहुत मुश्किल होगा, this work will be very difficult, this work will be very difficult. तुम क्या कर रहे हो, what are you doing, तुम क्या कर रहे हो, what are you doing. मेरे पास खाली समय नहीं है, I don't have free time, I don't have free time, मेरे पास खाली समय नहीं है। आज मैं बहुत थक गया हूँ, I am very tired today, I am very tired today, आज मैं बहुत थक गया हूँ। कल मुझे सुबह जल्दी उठना है, I have to wake up early tomorrow morning, I have to wake up early tomorrow morning, कल मुझे सुबह जल्दी उठना है। मेरी बहन रोज रात को देर तक टीवी देखती है, my sister watches TV late every night. मेरे पास बहुत काम है, I have a lot of works, I have a lot of works, मेरे पास बहुत सारे काम हैं, बहुत सारे के लिए अ लॉट ऑफ का यूज करते हैं। चिंता मत करो, don't worry, चिंता मत करो, don't worry. मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, I am very happy with you. मान लो आप कोई ऑफिस में काम करते हो, आपने बहुत अच्छा काम किया तो आपके बॉस आपको बोल रहे हैं मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, तो वो क्या English में बोलेंगे, I am very happy with you, I am very happy with you. मुझे तुम पर गर्व है, I am proud of you. आप स्कूल में मार्क्स अच्छे लाए हो तो आपके पापा आपसे बोल रहे हैं मुझे तुम पर गर्व है, I am proud of you. तुम हिचकिचाते क्यों हो, why do you hesitate, why do you hesitate, तुम हिचकिचाते क्यों हो। क्या तुम्हें भगवान पे भरोसा नहीं, do you not have faith in God, do you not have faith in God, क्या तुम्हें भगवान पे भरोसा नहीं।
इसमें डरने की कोई बात नहीं। There is nothing to fear in it. There is nothing to fear in it. इसमें डरने की कोई बात नहीं। और कोई बात हो तो मुझे बताओ। और कोई बात हो तो मुझे बताओ। Tell me if there is anything else. Tell me if there is anything else. और कोई बात हो तो मुझे बताओ। मुझे वो दिखाओ। Show me that. मुझे वो दिखाओ। Show me that. मेरा पीछा मत करो। Don't follow me. या फिर उसका पीछा मत करो। Don't follow her. इस तरह से आप सेंटेंस सब्जेक्ट को चेंज करके बना सकते हो। फोन मत काटना। Don't hang up. Don't hang up. Phone मत काटना। बेकार मत बैठो। Don't sit idle. Don't sit idle. बेकार मत बैठो। मैं रास्ते में हूँ। I am on the way. I am on the way. मैं रास्ते में हूँ। मैंने ऐसा कभी नहीं कहा। I never said that. I never said that. मैंने ऐसा कभी नहीं कहा। कपड़े सुखा दो। Hang the clothes to dry. Hang the clothes to dry. कपड़े सुखा दो। मुझसे पंगा मत लो। Don't mess with me. Don't mess with me. मुझसे पंगा मत लो। वह घर पर नहीं है। He is not at home. He is not at home. वह घर पर नहीं है। आवाज नीचे। मान लो आप जोर जोर से बोल रहे हो तो आगे वाले पर्सन आपसे बोल रहा है आवाज नीचे। Lower your voice. Lower your voice. आवाज नीचे। क्या चल रहा है? What's going on. आप अक्सर चैटिंग वगैरह करते हुए पूछ सकते हो ना, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है। उसको अंदर बुला लो। Bring him in. Bring him in. उसे अंदर बुला लो। इन्हें खाना खिला दो। Serve him food. इन्हें खाना खिला दो। Serve him food. दिया जला दो। Light the lamp. Light the lamp. दिया जला दो। दिया बुझा दो। Put out the lamp. जलाने के लिए लाइट का यूज किए और बुझाने के लिए पुट आउट का यूज किए। बिजली जला दो। Switch on the light. अब देखिए यहाँ भी जला दो हम बोल रहे हैं और यहाँ भी जला दो बोल रहे हैं, तो यहाँ पे हम दिया जलाने की बात करें या हम बिजली जलाने की बात करें। बिजली जला दो, स्विच ऑन द लाइट. पंखा चला दो, स्विच ऑन द फैन. अपनी बुरी आदतों को छोड़ो। Give up your bad habits. Give up your bad habits. अपनी बुरी आदतों को छोड़ो। मुझे कोई ऐतराज नहीं है। I have no objection. I have no objection. मुझे कोई ऐतराज नहीं है। यह संभव नहीं है। This is not possible. This is not possible या फिर यह असंभव है। This is impossible. इस तरह से भी आप बोल सकते हो। क्या मैं आपके साथ चलूं? Shall I come with you. Shall I come with you. क्या मैं आपके साथ चलूं? तो परमिशन मांगने के लिए आई के साथ शैल का यूज करते हैं। Shall I come with you. ये सच नहीं हो सकता। This can't be true. This can't be true. ये सच नहीं हो सकता। मैं इनकार करता हूँ। I refuse. मैं इनकार करता हूँ। I refuse. इसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। I am not responsible for this. I am not responsible for this. मैं इसके लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। नेक्स्ट है फूल मत तोड़ो। Don't pluck flowers. Don't pluck flowers. फूल मत तोड़ो।
अपने आप को सुधार लो। Mend your ways. Mend your ways. अपने आप को सुधार लो। मुझे अब जाने दीजिए। Let me go now. Let me go now. मुझे अब जाने दीजिए। हमें अब खेलने दीजिए। Let us play. मतलब कोई काम करने दीजिए, उसके लिए हम let us, let का यूज़ करते हैं ना, और यहाँ पे हमें की बात करें इसलिए अस का यूज़ किए, या मुझे की बात किए इसलिए मी का यूज़ किए, हमारा ऑब्जेक्टिव फॉर्म होता है। हमें खेलने दीजिए, let us play. मुझे भी देखने दीजिए, let me also see. मुझे भी देखने दीजिए, let me also see. मैं आपसे सहमत हूँ, I agree with you. I agree with you, मैं आपसे सहमत हूँ। मुझे अभी जवाब दो, answer me right now. मुझे अभी जवाब दो, answer me right now. उस बारे में तो हर कोई जानता है, everybody knows about that. Everybody knows about that. उस बारे में तो हर कोई जानता है। सबकी जांच हो रही है, everyone is being tested. सबकी जांच हो रही है, हो रही है की बात करें इसलिए बीइंग का यूज किए, everyone is being tested. मुझे घूरना बंद करो, stop staring at me. Stop staring at me. मुझे घूरना बंद करो। वह गहरी नींद में चली गई। She fell into a deep sleep. She fell into a deep sleep. Office में आओ, come into the office. Come into the office. Office में आओ। उसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। She ruined my life. She ruined my life. उसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। तुम डरपोक हो। You are so coward. You are so coward. तुम डरपोक हो। मेरी तरफ से माफी मांग लेना। Please apologise on my behalf. मेरी तरफ से माफी मांग लेना। Please apologise on my behalf. मैं अपनी गलती मानता हूँ। I admit my mistake. I admit my mistake. मैं अपनी गलती मानता हूँ। वह उसे कोस रही थी। She was cursing him. She was cursing him. वह उसे कोस रही थी। वह भरोसेमंद नहीं है। She is unreliable. She is unreliable. भाग्य ने उसका खूब साथ दिया। Luck favoured him very much. Luck favoured him very much. वह बड़ा भाग्यवान है। He is very fortunate. He is very fortunate. वह बड़ा भाग्यवान है। भाग्य बलवान का साथ देता है। Fate favours the brave. Fate favours the brave. भाग्य बलवान का साथ देता है। आज तो जमा देने वाली ठंड है। मान लो बहुत ठंड है तो आप बोल रहे हो आज तो जमा देने वाली ठंड है। It is freezing cold today. It is freezing cold today. आज तो बड़ा गहरा कोहरा है। It is very foggy today. It is very foggy today. आज तो बड़ा गहरा कोहरा है। बहुत तेज बारिश हो रही है। It is raining cats and dogs. बहुत तेज बारिश होने के लिए कैट्स एंड डॉग का यूज किए हैं। It is raining cats and dogs. तो गाइज इसी के साथ हम लोगों ने इतने सारे सेंटेंसेस को कवर कर लिया। अब इसका नेक्स्ट पार्ट मैं नेक्स्ट वीक में लेकर आऊंगी। ऐसे ही सेंटेंसेस की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि आप लोगों की तरह और भी बाकी स्टूडेंट ऐसे सेंटेंसेस का यूज कर पाए और सभी English बोल पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही सेंटेंसेस के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग।